Focus group methodology and meta analysis. Focus group का मेथड क्या होता है? आपने अक्सर नाम सुना होगा Focus Group, मार्केटिंग वाले भी इस्तेमाल करते हैं, मेडिकल साइंस भी इस्तेमाल करती है, साइकोलॉजिकल साइंस भी करती है, तमाम सोशल साइंसेज, पॉलिटिकल साइंसेज और कई लोग जो बिज़नेस में डिसीजंस करना चाहें। तो Focus Group की तरीका ये होता है कि आप बहुत से इंटरव्यूज़ कंडक्ट करते हैं ग्रुप सेटिंग में। एक ग्रुप जो है वो यूजुअली छः से दस, इससे ज़्यादा नहीं होता, और उसमें आप पहले थोड़ा गाइडेड इंस्ट्रक्शन या क्वेश्चन बना लेते हैं। आपकी मेन थीम क्या है, आप किस टॉपिक पे करना चाह रहे हैं और उस टॉपिक के हवाले से क्या क्या सवाल पूछें। तो दो मुझे याद आ रही हैं एग्जांपल्स। एक, बॉटल्ड वाटर लॉन्च करने से पहले लीवर ब्रदर्स ने और नेस्ले ने एक मार्केट सर्वे के लिए Focus Group कराए थे और लोगों से पूछा था कि अगर पानी की बोतलें मार्केट में लाई जाएं तो क्या लोग ख़रीदेंगे। उस वक्त तक ये कॉन्सेप्ट नहीं था, तो ये काफ़ी पुरानी बात कर रही हूँ। फिर आ, हमने एक Focus Group डिस्कशन कर रहे हैं कि आज करके आए हैं बल्कि, कि मेडिकल एजुकेशन का पाकिस्तान में क्या क्या चैलेंजेस हैं और उनमें क्या थीम्स इमर्ज करती हैं और उन्हें बेहतर कैसे किया जा सकता है। अब उसमें आठ लोग थे, हर ग्रुप में दस लोग थे। फिर वो सब इकट्ठे हो गए और उन्होंने कहा कि हम आठ लोगों ने आठ लोगों ने आठ लोगों ने आपस में ये डिस्कशन की है और ये हमारी तजावीज़ जो हैं हैं अब बताएं कि सारे मिलके बताएं कि इसको कैसे हल किया जा सकता है, इसमें बेहतरी कैसे लाई जा सकती है। तो वो लोगों से गुफ्तगू करता है, उनकी राय, उनके एटीट्यूड्स, जो बातें वो कह रहे होती हैं और जो बातें वो नहीं भी कह रहे होते उसका अंदाज़ा, उनकी प्रेफरेंस को समझना, उनकी लाइक डिसलाइक को, और इन सब गुफ्तगू से वो लेके चलाता है। वो फैसिलिटेटर होता है Focus Group वाला, वरना ग्रुप डिस्कशन में चीज़ें खुद ब खुद भी इमर्ज हो रही होती हैं नॉलेज। फिर जब अगर वो कोई सवाल पूछते हैं तो उसका मतलब भी समझने या उसका रीज़न भी जानने की कोशिश करते हैं। ये जैसे मैंने कहा मार्केटिंग और एकेडमिया दोनों में यूज़ होते हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको direct first hand social, cultural और जो डिस्कोर्स है, जो गुफ्तगू है, जो बयानिया चल रहा है, बयानिया आजकल तो आप बहुत ही ये लफ्ज़ सुन रहे होंगे, जो बयानिया चल रहा है, चाहे वो मीडिया में हो, चाहे वो पॉलिटिक्स में हो, चाहे वो इदारों में हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी में हो या यंग लोगों के ग्रुप में हो, कुछ ख़ास अंदाज से गुफ्तगू चल पड़ती है, उसको डिस्कोर्स कहते हैं। उसके एनालिसिस को बहुत गहराई में करने के लिए Focus Group बहुत अच्छी मेथडोलॉजी है। मसलन जैसे मैंने कहा उन्होंने पानी के लिए की थी, इसकी एग्जांपल ये है कि आपने अगर कोई ख़ास फैशन की प्रोडक्ट लानी है और आप अंदाज़ा लगाना चाहते हैं कि इसका कोई।
किसी ख़ास तबके या शहर में ये चलेगी भी कि नहीं, तो उसके लिए फोकस ग्रुप डिस्कशन एक नहीं कई फोकस ग्रुप करते हैं। फिर अगर कोई साइकोथेरेप्यूटिक प्रोसीजर है वो हर कल्चर में चल सकता है कि नहीं, तो अभी हमने पीछे भी Cross Cultural Psychology पे एक फोकस ग्रुप किया था कि जो थेरेपी काउंसलिंग के लिए और ज़हनी मसाइल के हल के लिए यूएसए में यूज़ हो रही है वो क्या और कल्चर ग्रुप्स में चलती है, तो उन्होंने कहा कल्चर का ख्याल रखना पड़ता है। तो ये चीज़ें डिस्कशन के बगैर नहीं समझ में आती। सबसे ज़्यादा ये मेथड जो यूज़ होता है जिसमें वो ऐसे है कि लोग ख़ास सोशल, पॉलिटिकल या मार्केटिंग मैसेजेस को किस तरह रिस्पॉन्ड करते हैं, उसको क्या रिएक्शन देते हैं। आपकी रिसर्च का क्या गोल है ये उस पर बेस करता है कि आपका ग्रुप जो है उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के लोग होंगे जो एक दूसरे से मुख्तलिफ होंगे या बिल्कुल एक ही तरह होंगे, सारे डॉक्टर हैं, सारे फीमेल डॉक्टर हैं। हो सकता है आपका टॉपिक हो फीमेल डॉक्टर्स अर्ली करियर में किन चैलेंजेस से गुजरती हैं और वो क्या चाहते हैं कि उनको उनकी सर्विस को बेहतर कैसे बनाया जाए। तो ये काफ़ी होमोजेनस हो गया ना। हेट्रोजेनस ये हो सकता है कि मेडिकल एजुकेशन जैसे आज था, या हमने स्टेप फैमिलीज पे किया कि सौतेली फैमिलियों के बारे में फोकस ग्रुप डिस्कशन की, तो उसमें मुख्तलिफ एज के लोग थे, मुख्तलिफ तबके के थे, मुख्तलिफ जेंडर के थे। ये भी कंटेंट एनालिसिस के ज़रिए ही अक्सर हम इसको एनालाइज करते हैं और कांस्टेंट कंपैरिजन एनालिसिस भी करते हैं जो मुख्तलिफ ग्रुप से हमारे पास आ रहा होता है। इससे वो पब्लिक में एक चीज़ को समझ पाता है रिसर्चर जो है कि आम पब्लिक में चीज़ कैसे हो रही है। मेटा एनालिसिस एक ख़ास किस्म की टेक्निक, ये एक स्टैटिस्टिक्स बेस्ड मेथड है। इसके ज़रिए जो कुछ रिसर्च आज तक पब्लिश हो चुकी है उसको हम इकट्ठा करते हैं किसी ख़ास मौजू के हिसाब से। मसलन डायबिटीज़ के ऊपर आज तक जो रिसर्च डाइट के हिसाब से हुई है उसको जी इकट्ठा करना, या इंसान की वेलबींग के बारे में ह्यूमंस की जितनी रिसर्च हुई है उसको हम देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान में कितनी हुई है, बाहर कितनी हुई है और उसको इन्होंने किस तरह समझा है और उसके क्या क्या फैक्टर्स निकाले। उसके लिए आप तमाम आर्टिकल्स डाउनलोड करते हैं, लाइब्रेरी से उठाते हैं, उसके बाद आप उनका एक टेबल बनाते हैं, फलाने की इस साल में की उनका सैंपल क्या था, उन्होंने क्या मेथड यूज़ किया और आखिरी कॉलम में कि उनको क्या नतीजा या फाइंडिंग निकाली। तो मेटा एनालिसिस आमतौर पे एक टेबल की फॉर्म में प्रेजेंट अक्सर आपको जर्नल्स में मिलेगा। इसके एनालिसिस करने के कुछ स्टैटिस्टिकल मेथड भी होते हैं, लेकिन जो आसान तरीन मैनुअल है वो मैंने आपको बताया कि वो इस तरह होता है। मेटा एनालिसिस के फ़ायदा ये होता है कि आपके सामने दुनिया में हुई हुई सारी रिसर्च रिव्यू हो के आपके सामने होती है और उस पर एक नज़र डाल के आपको अंदाज़ा होता है कि ये ये कुछ हुआ है और उससे ये ये नतीजा निकला है। मसलन ये रिसर्च तो बहुत मुल्कों में हुई है, लेकिन किसी ने आज तक इसमें यूथ के सैंपल को नहीं इस्तेमाल किया और उसमें ये सवाल नहीं डाले, तो वो उससे आपको बहुत आसानी होती है अपनी रिसर्च डिज़ाइन करने। ये बहुत से इंडिपेंडेंट एक्सपेरिमेंट्स को भी समराइज़ करती हैं। इसमें ना कंप्यूटर एडेड जो स्टैटिस्टिकल मेथड है ना, वो ओवरऑल आपको कंक्लूजन्स निकालने में मदद देता है। इसलिए इसका एक ख़ास स्टैटिस्टिकल सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंदर हम अक्सर इसको पूरे लिटरेचर का जो है वो एंटर करके और उसको इस्तेमाल।